पिक्सल 2.0 बहुत सिंपल आसान बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट इसके अंदर तुम रेस्ट एपिए इसको किस तरगे से रेस्ट एपिए का यूज करते हैं और किस थर्ड पार्टी जो पेक्सल्स है या पिर कभी-कभी हम देखते हैं कि डोकेट और इन सबकी इमेजेस को ग तरगे एपिए पिक्सल के रहे हूं जाहिए वू नेन वाली रहे चाहिए म्यूज़ी क्वाल रहे हैं ईमडिब 것으로 ही कोई बहुत है वहाला काम है इपना जैसे कि यह वाला इसमे क्या करते हैं सर्च करते हैं जकिए लेपटॉप के मीज दिखाए दे रही है सेम हम ने जो बन स्टाइब से अपना यू इस टैप से तो यू आई और यह सब तो अपन कर लेंगे वह अलग चीज यू आई का वाला पाट अलग चीज उसके लिए अलग से बढ़ते हैं ठीक है यह कामक के वाल आपको लोजिक समझाना किस तरके से काम करा किस तरके साप सर्च एपिए इसको यूज कर सकते हैं किस तरके साप डिफोल्ट अगर आप इसको अटा कि अपर रिलोड करोगे तो फस्ट टैंप क्या दिखाऊगे तो वह सब हम जैसे आप लोगिण करो गया है सब्सक curb लीया है तो आपको सबसे पहले और यहीं पर लेकर तो आपको एक्सली एपते आप पर पर पेज और वह सब पास कर दो तुम्हें रेस्पोंस से मिल जाएगा जैसे कि मैंने क्या करा गए फंक्शन वर्ना गेट फोटोज करका मैं फेच का यूज कर रहा हूं एक जिसका यूज इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि इसलिए नहीं करना पड़ेगा तो चलो ठीक है दिफोल्ट जो क्वेरी है वह आजाएगा जिसे डोग यहां पर आभी गया है और यहां पर यह कुछ-कुछ इमिज़ा आपकी डोग वाली आगे तो बाइडिफोल्ट आपने दे दिया ओके तो सबसे बहुत बात कर लेते हैं सबसे पहले तो बात करते हैं में एक एक कैसे लि ठीक है ओके तो यह किस तरीके से जो आपको request की मिली उसको आप authorization में पास कर दोगा अभी मैंने इसको ENV में डाल रखा है तो वहां से में उठाए आप डारेक्ट भी copy paste कर सकते हो तो पहला का मामखा हो गया खतम ठीक है आप उसको बात face API का use करोगे face से जैसे authorization टोकर आपका ठीक होगा तो यह आपको एक response return करके देगा ठीक है तो अगर वो जो response return कर देगा उसको आपको JSON में convert करना है और जो data एगा उसको अधिक हो यह से डेटा डेटा से मह गया तो मैं इसको काम करता हूं रेस लेता हूं यानिकि response और आर एस पी का मनलब response ठीक है और उसको मैंने first time में get photos के अंदर इसको call करवा दिया है और जो भी आपका data हुआ उसको मैंने response get photos करके set करवा देगा आपको कैसे परता से लगए photos में आ रहा है तो आप वे इंस्पेक्ट कीजिए राट क्लिक करके inspect पर क्लिक किजिए network टेब में जाईए तो से पहले clear कर दिजिए आपको जो भी केट की चुछी तो केट करके enter दवा दिजिए आपको यह पर API call हुई है ठीक है अब जैसे इस API को open करोगे तो आपने query भीजिए प्लस पेज कौन सा यह और पर पेज में आपको पंद्र यह वह देरा टोटल और टोटल आठ जार केट की रिजन ठीक है तो जो फोटोज में है वह हमने क्या करा है याप पर नियुकर टोट शेर टोटना डालके टोट में डालकर और इसको इसको मेप करवा दिया सिंपल आएम जी बनाया और इसके स्टाइल लिखेंगे हैं आपकी डिस्पले अंपरकी डिस्पले स्केले के लिए और बम लिंभ ठिल के लिए तो इसका तूमें कहरा गाँ finalementire क्वेरी यूज एफेक्ट में आ गई आपका इंपूट फिल्ड है उसके अंदर ओन चेंज के अंदर आपको जो क्वेरी डालोगे है जो क्वेरी सेट हो गई है और जब आप की कोड 13 13 का मलब होता एंटर अगर आप एंटर दबागे तो फिर से एक ओल होगी एक अंदर क्वे एक आपको पेज़े नेशन भी एड़ करना है तो अपने यहां पर कर देता है एक डू बनाते हैं ठीक है दो बटन बना देते हैं आपकर अन क्लिक कि कि इसको कि नेक्स्ट और बैक अबब के लिए नेक्स्ट और बैक लिकता हूं इसको थोड़ा सा यू कर लेता है next और back हो गया ठीक है अब यहाँ पर भी एक काम करेंगे get photos और सबसे पहले तो आप देखे इस API को इसके अंदर के आर आपको next page करके एक variable मिल रहा है ठीक है तो अपने एक काम करें एक और variable नब बनाएंगे next page URL ठीक है या फिर page URL यह हो गया set page URL ठीक है तो अब मैं काम करता हूँ ठीक है इसको अब भी लिए कुछ नहीं करते हैं कुछ नहीं है लेकिन हम जिस सक्सेस उज़ादा तो यहाँ पर हम add कर लेंगी response dot and next page जो भी अपना next URL था है जो भी उने page URL दिया ठीक है अब इक लिए निक्स्ट करते हैं सबसे पहले और same API कोल करवाएंगे मैं आप ठीक है अब अब हमें यहां पर URL पास करना है page URL ठीक है तो मैं यहां पर सिंपल साइक काम करता हूं एक लोजिक लगा देता हूं कि अगर page URL है तो page URL otherwise जो भी URL है वो तो अगर आप अभी देखोगे तो मैं इसको करता हूं यह पे कोल करना था हूं डॉंग वाली अगर मैं next page करता हूं page 1 पर page 15 same data कैसे आ रहा है next underscore page sorry next underscore page आए यह पर ठीक है अपने निकलात कर दिया था हूं ठीक है अब जैसे में next underscore page पर क्लिक करूंगा तो यह photo change वो निची यह हो गए देखो next page के आगई सारी photos फिर यहाँ पर आ गया second page अब थर्ड पेज़ की API कोल होगी तो मैं जैसे next पर क्लिक करूंगा तो API को लोगी replace हो गई अपने को replace नहीं करना basically अपने को चलो अपन देखते हैं कि अगर page underscore URL है कि अभी के लिए replace कर लेते हैं छोट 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 चीज़े हैं उन पर ध्यान देते हैं तो आपका समझ आएगगी next page पर हम किस तरीके से एक अपन response को यहाँ पर करवाते हैं data है map करवाते हैं तो data. photos करवा देता है data. photos हो गया और जो set data हो गया response हो गया page URL वगरा कोई बात नहीं जो data है if data. next underscore page है तो वह pass कर दो दर्वाइस जो है वह पास कर दो यहाँ पर ठीक है अपन रिलोड करते हैं और अगर next पर क्लिक करेंगे तो यह next वाली पर इकोल हो गई ठीक है अधिग है फिन next पर क्लिक करोगे तो यह next वाली पर इकोल हो गई और आप चाथते हो कि पुराना भी data रहे आप चाहते हो कि कौन केट करना कि पुराना पंदरा डेटा जो पंदरा आये थे प्लस नए पंदरा वह सब भी दिखें तो उसके लिए आपको simply फिर आपको एक नए चीज करने पड़ेगी set photos करके यहां पर हमने photos कर लिया और अपने यहां पर map कर वाते है photos को only क्यों बताता हूँ अब इसमें क्या करेंगे यहां पर कर देंगे set photos ठीक आप इसके नदर response response.photos यह तो आईगी triple dot response.photos प्लस आपका जो पहले से जो photo set हो रखिए वो ठीक है और जैसे के पन dog के पेखोल कर वाता है आगे अब मैं next पेखोल कर रहता हूँ तो यह आगे add होगे ठीक है फिर मैं next call कर रहता हूँ तो third page के इसके आगे add हो जाएंगे फिर मैं next पेखोल कर रहता हूँ तो third page के इसके ज्यादा होगे add हो कोई भात नहीं तो इस तरह के साब अब पेखो आप next page का call कर वा सकते हो ठीक है तो अपन यहाँ पर एक और चीज़ लगा सकते हैं कि if select url by default url के होगा अपना यह वाला ठीक है तो अपन इसको यहाँ पर set कर देते हैं url और by default url set कर दिया अब हम देखेंगी एक सिग्निस सब अठा देते हैं यहाँ पर हो गया अपना url तो इफ data.next page है तो यह url हो जाएगा data.next page और इफ अच्छाब नेक्स्ट पेज होगा इसमें previous थोड़ी एक सिर्म देख लेते हैं चल्ब previous page भी दे रहाएं यह देखो तो if data.next previous page पेज तो url अपना हो जाएगा prev page ठीक है तो अपना हो गया है और मैं यहाँ से यह वाला हटा रहा हूँ क्योंकि अभी हमें इसकी जर्वत नहीं है हम अलग-अलग ही चाहते हैं तो अब सबसे पहले तो मैं इसको बंद करता हूँ reload करवाता हूँ तो अपनी dog की मिजिस आ गई है यह लास्ट वाला यह कुत्ता है मैं जाता हूँ अच्छलों नेक्स्ट और बेक की भी तो करवानी है एक सेकिन नेक्स्ट और यह अगया टीविस ठीक है सेम चीज हम यहां से कॉल करवाता है लेकिन हमें एक चीज पास करनी पड़ेगी यहां पर कि तुम कौन सा कॉल करा रहे है तो यहां पर बेक है ठीक है गेट फोटोस यह अपनियां से नेक्स्ट पास कर दिये तो अब हम यहां पर देखेंगे कि टाइप कि भाई क्या टाइप पार रहा है तो सबस्वेज़ तो अगर प्रिविस पेज है एंड एंड जो टाइप अपना वो बेक है ठीक है और यहां फिर नेक्स्ट पेज है ओर और जो अपना टाइप है वो नेक्स्ट है दोनों कंडिशन वो तब चले नहीं तो ना चले अब हम रिलोड करते हैं यहां पर हम कंडिशन लगा सकते हैं कि अगर पेज वन है तो अगर जैसे कि अपना अधा हमें पता डेटा में क्या है हमें पता डेटा में पेज आता है तो अपने यहां पर लगा देंगे अधा तो अभर और उए ना घृटा कैको समझ में आगया है ठीए आगया है यह आना चाईए नहीं तो बताओ इसका पेजिघा और करते हैं कि यह व्युद्न लगा देता हूं तक थोड़ा सा क्लियर नहीं तो जैसे डोग है आपको नेक्स्ट वाला चाहिए क्या तो आपका यी कोड कहां ना आयो आयो अछिव ठीक है थोड़ा साइव स्लो है ठीक है या गया नेटो की प्रोब्म है या रहे नेक्स्ट करते है तो आट तो आपको समझ में आ गया होगा तो यह code में github पे टाल दूगा आप लोगों समझ में आया होगा और उमीद है कि आप इसको भी ना देखी बनाओ गया और कुछ समझ में नेया तो बताना और मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में बाई टेक क्यार